तो चलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो में आपका स्वागत है। आज का ये वीडियो का टॉपिक है best moving average trading strategy with secret trick. तो जैसे आपको पता चल गया, यहाँ पे मैं best moving average trading strategy आपको दिखाऊंगा और इसमें Secret Trick भी होगा। तो ऐसा एक ट्रिक मैं आज आपको दिखाना चाहता हूँ जो किसी ने भी कहीं जगह पे भी नहीं दिखाया है। तो आप देखिए ये ट्रिक, आप अंत तक वीडियो को देखिएगा और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम लोग चालू करते हैं ये वीडियो को, best moving average trading strategy with secret trick. तो दोस्तों, मेरे सामने ये जो चार्ट खुला हुआ है यह है निफ्टी फरवरी फ्यूचर का। ये 15 मिनट का चार्ट है और इसमें कोई भी indicator नहीं लगा हुआ है। तो दोस्तों, ये जो ट्रेडिंग टर्मिनल और चार्टिंग प्लेटफॉर्म मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है zerodha kite. तो दोस्तों, मैं इसको यूज़ करता हूँ क्योंकि यहाँ पे indicator सेटिंग्स बहुत ही अच्छा हम लोग कर सकते हैं। तो आपके पास अगर zerodha kite नहीं है तो आप ज़रूर zerodha kite को ले लीजिए। वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैं zerodha kite का लिंक दे दूंगा। ज़ीरोधा में अकाउंट ओपन करके आप तुरंत zerodha kite ले सकते हैं, और नहीं तो ये आई बटन में भी मैं ज़ीरोधा में ज्वाइनिंग का लिंक छोड़ दूंगा, तो वहीं पे भी आप ज़ीरोधा में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए, ये प्राइस चार्ट में मैं एक indicator लगाता हूँ, वो है moving average, क्योंकि आज का ये वीडियो हम लोगों का moving average के ऊपर ही है। तो यहाँ पे जो स्टडीज़ है, यहाँ पे देखिए स्टडीज़ में मेरा moving average यहीं पे है, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे डिफ़ॉल्ट सेटिंग आ गया, पीरियड 50, फील्ड इज क्लोज और टाइप इज सिंपल. तो दोस्तों, ये सेटिंग तो सारे लोग यूज़ करते हैं, period 50, field close, type simple. तो आपका इसमें सीक्रेट क्या है? इसमें हम लोग स्पेशल moving average यूज़ करेंगे जो कोई नहीं यूज़ करता है। लोग तो सिंपल moving average यूज़ करता है और exponential moving average यूज़ करता है। तो अगर देखिए यहाँ पे हम लोग सिंपल moving average यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे मैं इसको सिंपल moving average ही कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे प्राइस ऊपर जा रहा था, फिर से moving average के नीचे आ गया, फिर से ऊपर गया, फिर से नीचे आया, फिर से ऊपर गया। तो यहाँ पे देखिएगा आपका एक व्हिपसॉ जैसा चल रहा है, मतलब प्राइस एक बार moving average के ऊपर जा रहा है, एक बार नीचे आ रहा है, एक बार ऊपर जा रहा है, एक बार नीचे आ रहा है। तो मतलब इसमें आपको ट्रेड में ज़्यादा मज़ा नहीं होगा।
तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग को हम लोग थोड़ा सा चेंज कर लेंगे। तो इसमें देखिए एडिट सेटिंग्स करेंगे और इसमें जो सिंपल moving average है इसमें सिंपल को हम लोग सिर्फ ये वेरिएबल कर देंगे। देखिए इसमें मैंने वेरिएबल में क्लिक कर दिया, इसको डन कर दिया। अभी देखिए दोस्तों ये मैजिक के जैसा चेंज हो गया। इसमें आपका जितना सारा लॉस मेकिंग व्हिपसॉज था सारे देखिए गायब हो गया दोस्तों। आपका यहाँ से moving average के ऊपर प्राइस क्रॉस किया, लगातार इसने moving average के ऊपर ही चल रहा है। पहले यहाँ पे क्रॉस किया था ऊपर में, लगातार ऊपर गया, नीचे क्रॉस किया, लगातार नीचे गया, यहाँ पे थोड़ा सा दो चार दिन नीचे मूव किया इसने। इस, ये तो आपका पंद्रह मिनट का चार्ट है, इसीलिए ये पंद्रह मिनट एक एक का बार पंद्रह मिनट होगा। यहाँ पे भी देखिए moving average के ऊपर क्रॉस किया था, कितना दिन एक साथ लगातार इसने moving average के ऊपर ही क्लोज दिया। तो आपको इसमें मैंने जो सीक्रेट सेटिंग moving average का दिखा दिया आपको, इसमें आपको 50 पीरियड्स का वेरिएबल moving average लेने का है। तो आपको तो सेटिंग समझ में आ गया। इसमें निफ्टी फ्यूचर के जगह में अगर हम लोग बैंक निफ्टी फ्यूचर यूज़ करेंगे तो भी देखिएगा बहुत सारा काफ़ी प्रॉफिट है। एक एक बार moving average के ऊपर क्रॉस हो रहा है, लगातार मार्केट ऊपर जा रहा है। एक एक बार moving average के नीचे क्रॉस हो रहा है, लगातार मार्केट नीचे जा रहा है। एक एक बार moving average के ऊपर क्रॉस हो रहा है, लगातार मार्केट ऊपर जा रहा है। तो मतलब आपका 50 पीरियड का वेरिएबल moving average यूज करके आप बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। थोड़ा सा एक दो जगह में आपका छोटा मोटा व्हिपसॉ होगा, मगर आपका ये जो बड़ा बड़ा ट्रेड आपको मिल जाएगा, ये जो बड़ा बड़ा ट्रेंड आपको मिल जाएगा, इससे आपको ये सारे छोटा मोटा जो भी व्हिपसॉ होगा उसका आपका जो भी छोटा लॉस होगा वो आपका एडजस्ट हो जाएगा। और दोस्तों अभी इसमें एंट्री और एग्जिट हम लोग कैसे लेंगे, हम लोगों को तो एक अंदाज़ा हो गया, एक एक बार moving average क्रॉस होता है तो मार्केट एक तरफा चलता है, इसमें ये अंदाज़ा हम लोगों को हो गया। तो थोड़ा सा चार्ट को छोटा कर लेते हैं। हाँ, इसमें अभी दोस्तों और एक indicator हम लोग लगाएंगे इसमें स्टडीज़ से, सिंपल सा एक indicator, सोचिए सुपर trend हम लोग लगा देते हैं, सुपर trend लगा दिया। तो देखिए दोस्तों मेरा पहला तो है trend डायरेक्शन, trend डायरेक्शन तो मेरा अप ही है जब ये प्राइस आपका moving average के ऊपर चल रहा है। और उसके बाद सुपर trend भी हम लोग लगा दिया, तो सुपर trend में कभी भी सेल आता है तो सेल नहीं करने का है, सिर्फ बाई के साथ ही जाना है। यहाँ पे आपको बाई ले सकते हो, देखिए मार्केट ऊपर गया, यहाँ से सेल आ गया था, वो सेल को तो नहीं लेना है। फिर से एक बाई आया था, चला नहीं उतना, छोटा सा लॉस हुआ। उसके बाद भी देखिए बाई आया था, वो बाई में भी काफ़ी अच्छा पैसा बन गया। ये जो बीच में जो सेल आया था उसको लेने का नहीं है। तो वैसे करके आप moving average और सुपर trend का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे भी देखिए जब भी सुपर trend और moving average दोनों के नीचे प्राइस चल रहा है, कितना बड़ा फॉल हो गया था। तो मतलब आपको जो ये अंदाज़ा नहीं होता है कि कहाँ पे मैं बाई करूँ और कहाँ पे मैं सेल करूँ। सोचिए यहाँ पे भी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे भी देखिए ये सुपर trend और moving average दोनों के ऊपर प्राइस चल रहा था, तो यहाँ से काफ़ी अच्छा आपको trend मिला। तो ऐसे करके यहाँ पे देखिए बाई आया था, मार्केट काफ़ी ऊपर गया था। यहाँ पे देखिए जो सेल आया था वो सेल को लेना नहीं है। यहाँ पे भी एक बाई आया था, वो खास चला नहीं, ये तो एक दो ट्रेड आपका मिस होगा ही। यहाँ पे जो बाई आया था ये काफ़ी अच्छा चला, देखिए यहाँ से मार्केट लगातार ऊपर गया। तो वैसे करके आप सुपर trend और moving average का इस्तेमाल करके आप ट्रेड में एंट्री और एग्जिट भी कर सकते हैं। और नहीं तो अगर सुपर trend का भी इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ moving average और प्राइस का जो भी क्रॉसओवर है उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए आपका ये जो वेरिएबल moving average 50 पीरियड्स का वेरिएबल moving average आपको काफ़ी दिनों तक एक सेम ट्रेड में रखता है, बार बार बाई सेल बाई सेल ऐसा नहीं करवाता है। और बाकी का जो भी moving average का जो सेटिंग है इससे मेरे को लगा ये काफ़ी बढ़िया है। तो इसको आप नेक्स्ट कुछ दिन थोड़ा चेक कीजिए, चेक करके मेरे को कमेंट में बताइए आपको ये सेटिंग कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है ज़रूर कमेंट कीजिएगा, क्योंकि आप अगर कमेंट नहीं करते हैं तो मेरे को पता नहीं चलेगा कि मेरा वीडियो कैसे बन रहा है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा, तो मेरा ऐसा वीडियो आपको फ्यूचर में मिलता रहेगा। और मैं फिर से दोहरा देता हूं दोस्तों कि आपको अगर ये moving average का सेटिंग चाहिए तो आप ज़ीरोधा में अकाउंट खोल लीजिएगा और zerodha kite में आपको ये moving average मिल जाएगा। ज़ीरोधा में ज्वाइनिंग का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, और नहीं तो आई बटन में भी ज़ीरोधा में ज्वाइनिंग का लिंक आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, दोस्तों के साथ और रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिएगा। और जब तक ना मैं नया वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होता हूँ, मेरा इंतज़ार कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।